जिले के तामकोर थाना शेत्र में हुई दोस्त लगे भाईयों की हत्या से शेत्र में संसनी फैल गई है प्राप्त जानकारी के अनुसार थाना शेत्र के बेहट गाम के खेत पर लगे लट्टिस के पेड की कटान को लेकर एक परिवार के चार भाईयों में विवाद हो गया जिसमें बड़े भाई वा उसके लड़के ने अन्य दो भाईयों पर जानलेवा हमला कर दिया जिससे दोनों को काफी चोटाई और अस्पताल में दोनों ने दम दोर दिया गाउं में चारों तरफ पॉलस तब्दील हो चुकी है पॉलस अदिक्षा घुले सुशील चंद्रभान ने बताया कि टीमों को गठित कर हत्यारों को ढूंडा जा रहा है तथा उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जा रहा है दो सगे भाईयों की मौत से शेत्र में दहशत फैल गई है यहां खेत के मेड पे कुछ यूकलिप्टस के पेड लगे हुए है और यह चार भाई है इन में से दो भाईयों का खेत यहां पर पड़ता है और जो पेड है वो यह कह रहे हैं कि जो बड़ा भाईय है उसने पहले कभी लगाए थे उसी बात को ले करके उन में आपस में विवाद है इसमें से दो भाईय आज पेड काट रहते जो बड़ा भाईय है उन लोग ने आकरके उनको रोका और यहां जगड़ा किया और उसी के क्रम में उन्होंने जो दो भाई या पेड काट रहते हैं उनके उपर हमला किया उसमें दोनों भाईयों को कापी चोटे आ गई है और उनकी मुद्थियों हुई है इसमें जो बड़ा भाई है एनिका उसके और उसके लड़कों द्वारा ये गटना कारित की है अरिवारिक जो बटवारा है और उसी में जो पेडों का विवाद है उसको लेकर के गटना हुई है इसमें इनसे एप्लिकेशन ले करके जो बड़ा भाई है और उसके लड़के उनके द्वारा जो ये दो छोटे भाईयों के उपर हमला किया है उनके खिलाब मुकदमा दर्श किया जा रहा है और टीमें बनाई गई जल्दी इनके गरफतारी सुनिशित कर रही जाएगा